Hi everyone, last lecture में हमने projection का definition देख लिया था कि projection क्या होता है और उसका methods भी देख आता है कि कितने types का होता है तो उसमें हमने देखा था कि orthographic projection होता है उसके बाद isometric projection, फिर oblique projection and perspective projection जिसमें से हम लोगों को आज in fourth method का definition देख लेना है थोड़ा थोड़ा सब के बारे में देख लेना है उसके बाद फिर next lecture में हमें अपना second unit जो main है orthographic projection उसके बारे में पढ़ लेना है तो देख लेते हैं सबसे पहले orthographic position first number पे था तो orthographic position क्या होता है तो यह एक तरह का method है जिसमें हम लोग three dimensional object को two dimensional sheet पर represent करते हैं दो या दो से जादा view में कहने का मतलब क्या हुआ कि कोई भी object है जैसा कि हमने देखा था कि कोई object है three dimensional object है इसके पास three dimension है length भी है height भी है width भी है तो इसको अगर हमें sheet पर two dimensional sheet मतलब हमारे पास sheet जो रहता है उसका length or height रहता या length of width रहता है height तो उसमें रहता नहीं कोई एक dimension तो रहता नहीं है because वो एक plane है तो किसी भी two dimensional sheet पर represent करने का method है जिसमें हम लोग इसको represent करते हैं तो ही है two या two से ज्यादा view, view कहने का मतलब है कि सामसर हमने सामने देखा pra eleven इन देखा उसको front view बोल दिया top से देखा तो से देखा तो साइड व् 걱정 करना पड़ता है तो दो या two से ज्यादा view में बनाने का method है जिसमें हम दो थी shape of a 3-Dimensional object मतलब 3-Dimensional है उसके पास 3-Dimensional object है पर उसके पास 3-Dimensional ही रहता है उसके पास 3-Dimensional waking होता है एंद होता है लेंद भी होता है on a 2-Dimensional sheet 2-Dimensional sheet पर 2-Dimensional Acts hardware in more view टो जीव या 2 ज़्यादा view पर हमनों उसको represent करते है minimum यहाँ पर यही होता है orthographic position में minimum हमें 2 view बनाना पड़ता है वो आगे देखेंगे जब orthographic हम लोग पढ़ेंगे वहाँ full detail में पढ़ेंगे यहाँ पर बस हमें definition थोड़ा थोड़ा सबके बारे में पढ़ लेना है फिर main जो अपना chapter है वहाँ in करना है तो समझ गया होंगे three dimensional object का जब हम लोग शीट पर बनाते हैं शो करते हैं तो उसमें दो या दो से ज़्यादा view बनाकर हम लोग इसको represent करते हैं उस object को represent करते हैं उस projection करते हैं उस projection के method को हम लोग बोलते हैं इस अपत्र आपने देखा हैं और अपर आपस में पारलं धिख रहे है और मतलब कैसे होता है यहां पर हम लोग इस object को देख रहे हैं, तो ray of side जो है, वो उसको हम लोग पोजेक्टर से बोलते हैं, यहां से जो गया, वो projectors वो plane पर आया, यहां से projectors किया, वो plane पर आया, तो यह projectors जो है, आपस में एक दूसरे के parallel होंगे, जो line यहां से गया, और यह line यहां से गया, वो दुनों आपस में parallel होंगे, और इस vertical plane के यह perpendicular होगा, बतलब यह जो projector है, जो projector यहां से इस object के corner से गया, वो इस vertical plane से 90 degree पर होगा, और्थोग्राफिक पोजेक्शन तभी उसको हम लोग बोलेंगे, अधर्वाइस वो फिर दूसरा projection हो जाएगा, और्थोग्राफिक पोजेक्शन में, पोजेक्टर्स जो होते हैं, वो आपस में parallel होते हैं, और पोजेक्टर्स जो होते हैं, वो plane of projection के, या फिर हम लोग picture plane जिसको बोले थे, उसके वो perpendicular होता है, इस position method को हम लोग multi view projection भी बोलते हैं, विकाउज इसमें, दो या दो से ज़्यादा view बनाना कमपल सरी होता है, उसके बिना हम इस position method को नहीं कर, इससे हम अबजेक्ट के बारे में detail नहीं बता पाते हैं, विकाउज अबजेक्ट है कोई किसी भी object का हम drawing कर रहे हैं, तो जो engineers है, उसको पढ़ने वाले हैं, जो drawing देखने वाले हैं, उनको उस object के बारे में full detail पता होना चाहिए, और वो detail minimum 2 view बना कर ही हमें मिल पाता है, 2 view बनाने से ही मिल पाता है, प्रोजेक्टर्स इसमें parallel होते हैं, perpendicular to plane होते हैं, और multi view projection इसको बोलते हैं, विकाउज यहाँ पर 2 या 2 से जाधा view हमें बनाना होता है, इसलिए multi view यह हो गया है, अब हम लोग यहाँ पर image देख लेते हैं, कि image हमें कैसे कैसे orthographic में होता है, वो कौन सा method है, कैसे उसको हम लोग रिपर्जेंट करते हैं, तो देख लेते हैं, तो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा, जो image last lecture में हमने देखा था, वो orthographic projection का ही था, यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा, यहाँ पर projectors जो है, जो object आगे में रखा हुआ है, इसके corner corner से जो lines जा रहे हैं, वो projector होता है, वो हमने last lecture में भी देखा था, यह projectors जो है, वो आपस में parallel आपको दीख रहे होंगे, यह दूसर के parallel होते हैं, और जो projection का plane है, जिसको हम लोग यहाँ पर plane लिखा हुआ है, कि वहाँ पर object है, ray of sight हम लोग यहाँ से देख रहे हैं, तो हर एक point से, यहाँ पर projectors जाते हैं, जो lines जाता है, जो rays of sight जाता है, वो projectors कहलाता है, और जो plane हमारा है, यह plane पर जो हमारा बन रहा है, और उस object का projection, वो projection, जिस plane पर बनता है, उसको हम लोग प्रजेक्शन प्लेन बोलते है, या plane of position बोलते हैं, और object का जो projector होता है, जो projector जा रहा है था, projector और projection के बीच में जो angle होता है, also perpendicular to the plan होता है, यह चीज हम ने और्टोगराफिक प्रजेक्शन देख लिया है, अब next हम लोग देख लेते हैं isometric projection क्या होता है अब हम लोग second देख लेते हैं isometric position तो ये भी एक तोरह का projection का method है बढ़ यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं जितने भी object जो भी object हमारा होता है उसका जो हम लोग position करते हैं उसका full detail हम लोग one view में ही बता देते हैं जैसे कि अभी हमने orthographic में देखा तो वहाँ पर हमने बढ़ा था कि दो या दो से ज़्यादा view हमें वहाँ पर बनाना का पलसरी है otherwise हम लोग exact detail object के बारे में नहीं बता पाते हैं but isometric position में benefit क्या होता है कि one view में ही कोई भी three dimensional object है उसका जब हम लोग two dimensional sheet पर जब हम लोग उसका position करते हैं तो one view में ही मतलब एक ही view उसका हम लोग बनाते हैं उस view में हम लोग सारा कुछ बता देते हैं कि उस object का height क्या है, उस object का width क्या है, उस object का depth क्या है सब कुछ हम लोग एक ही वियू में बना देते हैं, तब उसको हम लोग आईसोमेट्रिक पोजेक्शन बोलते हैं, आगे भी वैसा इस थाइप का पोजेशन है, बट वहाँ पर थोड़ा सा विरेशन होता है, तो आईसोमेट्रिक पोजेक्शन में यही हमें मिला है, कि अगर आ कि अमय प्युक्सिन होता है, तो आगे देखेंगे, हम लोग देखेंगे, वह देखने पोजेक्शन बजय कर सकते हैं अगर वैसा requirement होता है, गा रहती हुआ है, अगर एकषे सैफ आफ इस साइफ पय टिight theoretical कर रहे हैं, अगर हम सचो शैज कैन पम लोग उस फोजेक्शन से तो उससे हम लोग actual size भी वहाँ से निकाल सकते हैं, जैसे के orthographic में भी हम लोग निकाल सकते हैं, उसी तरह से यहाँ पर भी हम लोग actual size निकाल सकते हैं, तो यह था isometric position कैसा दिखता है, अब हम लोग को यह देखना है कि कैसे हम लोग किसी भी object का one view में ही सारा dimension हम लोग सो कर पा यहाँ पर हमने three view मनाया है, front view आपको दिख रहा है, उस तरह से top view दिख रहा है, और फिर left end view होता है, यह सब क्या होता है, वह हम लोग जब orthographic पढ़ेंगे तब आपको detail में समझ मायेगा, फिलाल यहाँ पर आपको समझ लेना है कि orthographic में हम लोग 2 या 2 से जाधा view बनाते है और isometric view यहाँ पर आपको दिख रहा है, three view isometric, यहाँ पर मतलब हम लोग इस object का जो उबर का surface है, horizontal surface है, वो भी show कर पा रहे है, उसके बाद इसका जो भी vertical plane है, vertical surface है, एक तरफ का वो भी show कर पा रहे है, और इस side को जो भी है, वो भी हम लोग show कर पा रहे है, मतलब एक ही dimension में उस object को ऐसा बनाया हमने, कि वो three dimensional object जैसा दिख रहा है, मतलब three dimension वहाँ पर उसका हमें दिख जाएगा, horizontal भी क्या है, length मतलब क्या है, width क्या है, और height क्या है, सारी चीज़े हमें isometric में दिख जाता है, तो यहाँ पर कुछ angles में बनाया जाता है, वो आगे हम लोग जब isometric वो isometric view या isometric position बना है, यहाँ पर इसको हम लोग pictorial view भी बोलते हैं, कि एक तरह का pictorial view है object का, जिसमें हम लोग किसी भी object को, three dimensional object को two dimensional में बनाते हैं, और इस तरीके से बनाते हैं, कि one view में ही उस object का सारा detail हमें मिल जाए, तो वहीं बोल रहा है, यहाँ फ्रंट व्यू माल ल हुआ है, कि one view में ही हम लोग यहाँ पर उस object का सारी चीज़े detail शो कर पाते हैं, इस ही है isometric projection, I think आप लोग समझ के होंगे, orthographic में हम लोग 2 या 2 से जादा view बनाना पड़ता है, पर isometric में हम लोग एक view में ही उस object का सारा detail दे पाते हैं, जब orthographic हम लोग पढ़ेंगे, जब स आपको दिखेगा कि, दो view कम से कम बनाना जवरी है, अधरवाई जवरत होता है, तो 3 view भी हम लोग बनाते हैं, तो हम लोग वहाँ पर देखेंगे कि कैसे कैसे, क्या जवरत होता है, अब हम लोग देखते हैं, थर्ड जो हम लोग को पढ़ना है, जिसको हम लोग पढ़ना ह कि वो क्या होता है उसके बाद फिर हम लोग पर स्पेक्टिव स्टार्ट करेंगे अब थर्ड देख लेते हैं अपना पॉजेशन का जो मेथड है इसमें यह भी एक तरह का सेम चीज है जैसे कि हम लोग ने पॉजेशन में देखा कि थ्री दाइमेशनल अब्जेक्ट को टू उसके पैरलल कर देते हैं और जब पोजेक्टर्स जो यहां पर होते हैं वो इंध्यान होता है Q प्लेइन ओव पोजेक्टर्स जैंदा और इमेज देखेगा थिखेगा इंग आपको अब एक linger là लग पाएगा कि यहां पर एक्टय फोता क्या है इसमें क्डकिक में क्या होता जो object था, उसको हम लोग थोड़ा सा incline करते थे, पस फिर हम ने thuग्राफिक में कहा, देखा कि उसको अ मिलुक एससे रखते थे, front में क्या दिख्या बनाते थे हैं, top में क्या दिखा बनाते थे हैं, तो हम लोग पैरलल रखते हैं और बाकी फेस जो होता है वो कुछ एंगल पर इंकलाइंट हो जाता है मतलब नीचे वाला फेस तो है इस पर रग भी है horizontal करके बना देते हैं वो अभी हम लोग इमेज देखेंगे कैसा दिखेगा वही बोल रहा है लास्ट पॉइंट के अबजेक्ट रेस्ट ऑन वन फेस मतलब कोई भी ऑबजेक्ट है उसको हम लोग एक फेस पर नीचे वाला फेस है उस फेस पर हम लोग रखते हैं बट यहां पर देखेंगे अब लोग देखेंगा वाले हैं कैसा इमेज देखेंगा आप लोग देखेंगा isometric में और oblique में क्या difference है वो हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो isometric में आपको दीख रहा होगा यहाँ पर आप वहाँ पर देखें isometric position में जो back side का portion होता है वो थोड़ा सा कुछ angle पर incline कर दिया आता है मतलब object को ऐसे ना रखकर object को हम लोग हलका सा कुछ angle पर incline करकर रखते हैं तब जो हम लोग को view दीखता है वो isometric view या isometric position होता है बट oblique में क्या होता है उसको हम लोग horizontally ऐसे करकर रखते हैं और side का surface होता है उसको हम लोग incline करते हैं तो वही चीज़े आपको यहाँ पर दीख रही है कि oblique projection आगे का जो plane है आगे का जो face है वो just parallel हो गया वही बोल रहा है one face is place parallel to plane and plane के parallel होता है वही यहाँ पर जो हमने पर point देखा था यहाँ पर तो अभी hide हो गया होगा वो उस point में बोला गया है कि one face जो होता है oblique plane में आगे का face उसको हम लोग just इसके parallel लगते हैं बाकि side वाले को थोड़ा सा incline कर देते हैं तो वही यहाँ पर आपको image दीख रहा होगा oblique projection में side वाला 45 degree यहाँ पर incline है और आगे का जो face है वो exact shape का है बाकि जो faces है वो exact set में नहीं बनाया गया उसको थोड़ा सा incline बनाया गया है यह भी एक तरह का position करने का method है इसलिए हम लोग oblique position नाम दे दिये हैं अब आगे देख लेते हैं यहाँ पर दो variation है तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जब कुछ angle पर अगर हम लोग इसको होता है तो के वेलियर मतलब अगर हम लोग सेम रेशियो में बनाया मतलब जो dimension back side का दिया है सेम अगर लेंद का हमने back side में बनाया सामने वाला तो side face बराबर ही रहता एक वखली रहता तो हम लोग देख रहे हैं बट back side वला अगर हमने same length के बनाए माली जी के 1 meter के दिया हुआ है तो 1 meter के हमने ड्रॉ किया object का size या फिर centimeter में बात करें तो अगर 10 centimeter में अगर अगर उसी को हम half करके अगर हम लोगब ड्रॉ करते हैं माली जी के 10 centimeter तो हम लोग 5 करते हैं 1 by 2 करते ते तो कंदें वह similar casino तो अगर कि दो टाइप हो गया है काविली पोजेक्शन और उसके बाद फिर क्याविनेट पोजेक्शन दो वीरेशन हम लोगों पने हैं पर देख लिया हैं यहां पर देख लिए यह थि तरह का मेफर हद ही आपके और दोड एंगल पर निचे का जो faces होता है उस पर object को रखा जाता है तो यह हमने oblique position देखे लिया अब हम लोग fourth last जो है वो हम लोग perspective देख लेते हैं तो हम लोग fourth देखने वाले हैं perspective projection जो है तो perspective projection क्या होता है किसी भी object का representation होता है किसी भी plane surface पर जैसा कि वो हमें अपने eye से दिख रहा है कहने का मतलब हो गया simple language में कि किसी भी object को मान लेजे कि हम लोग देख रहे हैं मान लेजे कि हमारे सामने एक building है उस building को हम लोग देख रहे हैं किसी भी position पर building के सामने खड़े हैं उस building के सामने खड़े होकर किसी भी angle पर एक fixed position से हम लोग देख रहे हैं तो देखते टाइम क्या होता है कि जो भी building है हमारा काफी बड़ा होता है और जो भी points हरे corner से building के आ रहे हैं वो हमारे points वो raise जो होते हैं वो आकर हमारे आई पर क्या होते हैं converge होते हैं अब उस conversion में क्या होता है बीच में हम लोग plane surface लगा देते हैं और plane surface लगाने के बाद उस plane surface पर जैसा भी image उस building का बनता है उसी को हम लोग बोल देते हैं कि वो perspective projection है उस building का या उस object का which is यहाँ पर बोल रहा है representation of an object on a plane surface as it would appear to the eye जैसा ही वो आई पर हमारा दिख रहा है आई appear to the eye पर हमें दिख रहा है उसी का plane surface पर representation जब हम लोग कर देते हैं उसी को हम लोग perspective projection बोलते हैं वहीं बोल रहा है विन view from a fixed position कोई भी position से हम लोग देख सकते हैं तो इसका use सबसे जादा हम लोग कहां करते हैं architecture जो हम लोग होता है जो हम लोग किसी भी building का figure बनाते हैं drawing बनाते हैं आप देखते होगे कोई भी building के सामने जब construction होते रहता है वहाँ पर बहुत बड़ा board में उस building का एक view बना हुआ होता है कि कैसे दिखेगा वो हम लोग को तो वो उसी से बनकर आता है perspective projection से ही बनकर आता है किसी एक angle से खड़े होकर माली जे की building सामने है या तो उस position से खड़े होकर या इस position खड़े होकर हम लोग उस building को देख रहे हैं और हम लोग यहाँ पर खड़े है माली जे आगे में उस बीच में हम लोग एक vertical plane लगा देते हैं और object का जो हर एक raise आता है वो आई पर converge करता है तो क्या होता है कि वो प्लेन सर्फेस को भी पियर्स करते हुए वो पार करते हुए आई पर आता है तो जिसके वज़़ा से आई पर भी इमेज बनता है वो इमेज कैसा बनेगा वो अभी हम लोग यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाने वाले तो इस perspective position का यूज कहां करते ह आप लोग देखें वहाँ पर आपको दिख रहोगा एक यहाँ पर होम है या बिल्डिंग है बोल सकते हैं अब यहाँ पर यहाँ पर observer खड़ा है जो जिसका eye यहाँ पर है observer यहाँ पर एक fix position पर खड़ा है वहाँ से वो देख रहा है तो देखता होता क्या है कि building के हर एक point से raise आता है और eye पर आकर converge करता है अब eye पर आकर converge कर रहा है तो बीच में हम लोग क्या करते हैं एक plane surface लगा देते हैं एक view plane जो बोला गया था plane surface हम लगा देंगे उस plane surface पर लगाने पर जैसा ही वहाँ पर object का जो हमारा building है या object है उसका view जो बनने वाला है या जो projection होने वाला है उस position को हम लोग बोलते हैं कि वो उस object का perspective projection है वही यहाँ पर बोला जा रहा है यहाँ पर theory के form में वही लिखा वो भी ह तो raise pierce the picture plane and form an image on it raise जो आ रहा है वो क्या कर रहा है पियर्स कर दे रहा है picture plane पर and this image is perspective of the object इस image को हम लोग पर perspective of the object बोलते हैं object का वो perspective projection है mainly used in architecture architecture में इसको हम लोग यूज करते हैं तो यह हम लोग ने देख लिया है four type का projection method देख लिया है first हमने orthographic देखा था वहाँ पर number of views ब बराना परता है उसके बाद फिर हम लोग isometric देखा था जहां पर हमने 3D object को two dimensional sheet पर draw किया था और वहाँ पर one view में ही उसके सारे dimension को हमने show कर दिया था उसके बाद फिर orthographic देखा था उसके बाद हम लोग oblique देखे थे हैं oblique में हमने क्या देखा था कि आगे का face जो है वो parallel to the plane रखते हैं उसके बाद back side का जो होता है वो कुछ angle पर inclined होता है और उसमें फिर दो methods हमने देख लिया था वहाँ पर oblique में क्या था कि surfaces पे किसी flat surfaces पे वो object रखा हुआ होता है पर isometric में थोड़ा सा inclined करके रखा हुआ होता है जब हम लोग isometric detail में पढ़ेंगे तब वहाँ पर देख लेंगे और फिर हमने perspective देखा तो perspective में क्या देखा कि eyes पर हमारा जो उस object का बन रहा है आई पर जो converge होकर raise आ रहा है बीच में हम ल आई से इससे बिल्टिंग को देख रहें perspective projection की बात हो रहे है राइट सेने में उस बिल्टिंग को खड़े और देख रहे है तो उसका कुछ अलग व्यू बन सकता है अलग image drawing मन सकता है left side अगर खड़े होकर देखना है तो इसका अलग बन सकता है अगर तो आगे खड़े हो फुल डीटेल में पढ़ेंगे, क्या-क्या मेधर्स होते हैं, वहाँ पर फस्ट एंगल, थर्ड एंगल में क्या डिफ्रेंस है, यह सब सारी चीज़ है, हम लोग नेक्स लेक्टर में स्टार्ट करने वाले हैं, तो आज की लेक्टर में कुछ भी अगर कोश्चन होगा, कुछ पीडिएफ नोट्स अविलेबल है, वो नोट्स अबजेक्टिफ कोशन का है, 100 प्लस अबजेक्टिफ कोशन वहाँ पर है, विकाउज अबजेक्टिफ कोशन आपके एक्जाम में काफ़े इंपर्टैंड रोल प्ले करने वाले हैं, तो आप चाहें तो उसको भी पढ़ सकत सकते हैं जो भी स्लेबस यहां पर हो गया आप उसको उतना कवर कर सकते हैं वहां पर अंसर भी दिया हुआ है उसका आप चाहिए तो उसको पढ़ सकते हैं तेहें पर वीडियो का स्टॉप करते हैं देखने के बाद लाइक और शेयर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब नही वीडियो के कमेंट में ज़ूर कताईएगा थैंकियो सो मच गट पाय